ये लाइन हमने लगा दी इसमें। अब ये वाली लाइन हमारी लगेगी, कंप्रेसर हो या हमारा नाइट्रोजन सिलेंडर हो, उस पर हमारी लाइन लगेगी। और आपको गेज लाइन हमेशा ऐसी लगानी है, जो ये कंप्रेसर हमने अपना चालू कर दिया है, आप देख सकते हैं सुई बढ़ने लगी है। चाहे एसी हो, Split AC हो, चाहे विंडो एसी हो, हम अब इसको चाहे आप याद रखिए और चाहे आप इसको कंप्रेसर बंद कर देंगे। अब चाहे आप इसको याद रख सकते हैं या आप इसको फोटो फोन फोन में ले लें। ताकि guys, A to Z technical institute Vikas Nagar Lucknow आपको स्वागत है। आज आपको बताएंगे कि Split AC में लीकेज किस तरीके से चेक करते हैं। अगर हम खाली इंडोर को अगर लीकेज चेक करेंगे इंडोर की, तो किस तरीके से इसकी लीकेज हम चेक कर सकते हैं। लीकेज फाइंड करने को हम बताएंगे किस किस तरीके से इसको हम क्लियर कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमको एक कंप्रेसर चाहिए होगा। कंप्रेसर हो या हमारे पास नाइट्रोजन गैस हो, हम दोनों तरीकों से लीकेज चेक करने के लिए प्रेशर डाल सकते हैं। गेज मीटर लेंगे, दो लाइनें लगाएंगे। एक ये सीधी वाली लाइन जो है, जो हमारी सीधी लाइन है, ये हमारे हमेशा सिस्टम पे लगती है, चाहे वो फ्रिज में एस गैस डालना हो या एसी में गैस डालना हो या लीकेज चेक करना हो या वैक्यूम करना हो, तो हमारा सीधे जो है सिस्टम पे जाता है। ये हम सिस्टम पे लगाएंगे और सिस्टम पे लगाने के बाद में जो दूसरी लाइन हमारी लगी है, ये लाइन हमने लगा दी इसमें। अब ये वाली लाइन हमारी लगेगी, कंप्रेसर हो या हमारा नाइट्रोजन सिलेंडर हो, उस पर हमारी लाइन लगेगी। और आपको गेज लाइन हमेशा ऐसी लगानी है, जो ये आप देख रहे हो टेढ़ा वाला जो सेक्शन है, ये हमेशा हमारा कंप्रेसर या नाइट्रोजन लगेगा। जो सीधा वाला सेक्शन होता है हमारा, देख सकते हैं आप, ये हमारा हमेशा गेज मीटर पे लगता है। तो इस तरीके से लगाएंगे और इसको हम कंप्रेसर पे लगा देंगे। अच्छे से टाइट कर लेंगे ताकि हमारी जो है कहीं से लीकेज ना हो। अगर यहीं से लीकेज होगा तो लीकेज कैसे ढूंढ पाएंगे उसको। और इसके गेज मीटर को खोल देंगे, इस तरीके से हम खोल देंगे। अपना कंप्रेसर हम चालू करेंगे। कंप्रेसर हमने अपना चालू कर दिया है, आप देख सकते हैं सुई बढ़ने लगी है। चाहे एसी हो, Split AC हो, चाहे विंडो एसी हो, हम इस पर ढाई सौ प्रेशर, ढाई सौ से तीन सौ पी एस आई प्रेशर डालते हैं लीकेज चेक करने के लिए। और जो हमारा फ्रिज में हम डालते हैं उस पर सौ से एक सौ बीस पी एस आई प्रेशर डालते हैं लीकेज चेक करने के लिए। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि आपको ढाई सौ से तीन सौ पी एस आई प्रेशर इस पर डालना है, जिससे हमारी लीकेज जो है मिल जाए। अभी देख सकते हैं आप ढाई सौ प्रेशर पहुंचेगा तो हम इसको रेगुलेटर को बंद कर देंगे। देखिए धीरे धीरे बढ़ रहा है।
देखिए हमारा ढाई सौ प्रेशर होने वाला है थोड़ी देर में। ढाई सौ प्रेशर हो जाएगा तो इसको रेगुलेटर को बंद कर देंगे और फिर इसकी लीकेज ढूंढेंगे, लीकेज हमारी कहाँ से है। ये हाई प्रेशर गेज है तो ये हमारा आठ सौ पी एस I तक जाता है। आप देख सकते हैं ढाई सौ प्रेशर हमारा हो गया है, तो हम इसको रेगुलेटर को बंद कर देंगे। अब इसको चाहे आप याद रखिए और चाहे आप इसको कंप्रेसर बंद कर देंगे। अब चाहे आप इसको याद रख सकते हैं या आप इसको फोटो फोन फोन में ले लें ताकि आपको है ध्यान रहे। हमने कंप्रेसर को अलग कर दिया। अब अब ये खाली हमारा जो है गेज मीटर और इंडोर का रह गया है। अब हम इसको लीकेज जब इसकी चेक करेंगे तब एक बोतल में या किसी मग वगैरह में शैम्पू डाल लेंगे। शैम्पू को हम इस पे फेना जो होता है वो सारे पॉइंट्सों पे लगाएंगे। गेज मीटर एक जगह रख दें। आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे हमने पहले गेज लाइन लगाई है। सबसे पहले तो हम यहाँ से चेक करेंगे कि यहाँ से तो लीकेज नहीं हो रहा है। यहाँ पे इस तरीके से लगा लेंगे कि यहाँ से लीकेज ना हो। अगर यहाँ से लीकेज होगा तो हम अपना जो है ढूंढ नहीं पाएंगे कि लीकेज हमारी कहाँ पे है। हम सारा ढूंढ डालेंगे, लीकेज मिलेगा नहीं। और लीकेज कहाँ से होगा, यहाँ से होगा। तो इसलिए यहाँ से, और जो हमने दूसरा पॉइंट बंद किया है वहां पे ऐसा कर लगा लेंगे। अब बाकी हम जो हमारे जो you point हैं जितने भी, हम सब पे लगा के चेक करेंगे कि हमारा कहीं से लीकेज तो नहीं है। इस तरीके से जहां भी लीकेज होगा वहां से ये बुलबुले छोड़ेगा। अब सारे you points पे हमने जो है शैम्पू के फेने को लगा दिया है। जहां जहां हमारे जोड़ हैं, ये जोड़ है, ये you point पे हमारा जोड़ लगा रहता है, जहां जहां पे है वहां वहां हमने फेना लगा दिया शैम्पू का। जिससे अगर लीकेज होगा तो वो हमको मालूम हो जाएगा हाँ यहाँ से लीकेज हो रहा है, यहाँ से जो है प्रेशर फेंकेगा। अब इसको हमें आधे घंटे के लिए होल्ड रखना होगा कि आधे घंटे हम इसको होल्ड करेंगे, ताकि अगर सुई हमारी ढाई सौ से नीचे गिर रही है तो इसका मतलब हमारा कहीं ना कहीं लीकेज है। और एक चीज ये होती है, जैसे अगर कहीं बीच में है तो आप उसको शैम्पू लगा के फाइंड नहीं कर सकते, उसको आप शैम्पू लगा के नहीं ढूंढ सकते। आपको पूरी कॉइल खोल के बाल्टी के अंदर डालना पड़ेगा, बाकायदा प्रेशर डाल के आप उसको बाल्टी के अंदर डालेंगे तब आपको जाकर के लीकेज मिलेगी।
तीस मिनट हो चुके हैं हमारे प्रेशर डाले हुए। वीडियो को पोस्ट किया हुआ था कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत ना हो। अब देख सकते हैं ढाई सौ प्रेशर, इसका मतलब हमारा जो है इंडोर में लीकेज नहीं है। आप इस तरीके से प्रेशर डाल करके लीकेज चेक कर सकते हैं, इंडोर हो, आउटडोर हो, विंडो एसी हो, आप किसी भी इस तरीके से प्रेशर डाल के और जो है लीकेज चेक कर सकते हैं। अगर आपको सीखना हो कोई भी टेक्निकल काम तो आप आ सकते हैं A to Z technical institute, Vikas Nagar, Lucknow में। धन्यवाद।